नमस्कार दोस्तों, मैं Mansharam Verma आप सभी का स्वागत करता हूं आपके अपने YouTube channel SM STUDY GURU पर। इस वीडियो में हम साथियों बात करने वाले हैं केंद्रीय विद्यालय संगठन के द्वारा kvs prt 2023 का एग्जाम कंप्लीट हो रहा है। तो जिनका भी एग्जाम हो गया है उनके मन में एक संशय आ रहा है कि यहाँ पे safe score क्या हो सकता है और cutoff इंटरव्यू के लिए कितनी cutoff देखने को मिल सकती है। जो भी पैरामीटर्स होते हैं cutoff को प्रभावित करने वाले, और सब कुछ हम ध्यान में रखते हुए इस वीडियो को तैयार कर रहे हैं। तो आपको वीडियो को कंप्लीट देखना है, तभी हर एक चीज आप समझ पाएंगे। और जितनी cutoff जो है बताई जाएगी, अगर उस रेंज में आपके नंबर बन रहे हैं तो आप जो है इंटरव्यू के लिए प्रिपरेशन स्टार्ट कर सकते हैं, क्योंकि आपको पता है यहाँ पे 70 और 30 का आंकड़ा रहने वाला है, यानी कि 70% नंबर आपके रिटन एग्जाम के और 30% नंबर आपके इंटरव्यू से जोड़े जाएंगे। तो इंटरव्यू का भी काफी महत्व है। अगर आप अभी से जो है अपनी परफॉर्मेंस को इंक्रीज करेंगे, चीजों को एनालाइज करेंगे, इंटरव्यू की तैयारी स्टार्ट करेंगे, तो कहीं ना कहीं आप अच्छा कर पाएंगे। अगर आपके कम नंबर भी बन रहे हैं तो आप इंटरव्यू दे करके अच्छा जो है रिजल्ट दिखा सकते हैं। तो इसमें हम बात करने वाले हैं कि इतने नंबर वाले जो है तैयारी शुरू कर दें। तो यहाँ पे आपको करना क्या है, पूरा एनालिसिस हम एक एक पॉइंट पे करने वाले हैं। कम समय में वीडियो को आपको देख लेना है। देखिए, cutoff का वीडियो वही बना सकता है जिसने एग्जाम हॉल में एग्जाम को फेस किया है। एग्जाम देखिए, एग्जाम देने के बाद कई कैटेगरियों में स्टूडेंट्स जो है डिवाइड हो जाते हैं। कई लोग तो ऐसे कॉन्फिडेंस में होते हैं कि उनके जो है जितने क्वेश्चन उन्होंने सही किया वो सब सही हैं। अभी आप अगर किसी केवीएस के स्टूडेंट से पूछेंगे कि आपका पेपर कैसा गया, तो कोई ये नहीं बता रहा है कि मेरा पेपर जो है खराब गया है। लेकिन जब answer key आएगी, जब चीज़ें जो है सामने निकल के आएंगी, तो उसको लगेगा अरे ये भी क्वेश्चन गलत हो गया, अरे ये भी क्वेश्चन गलत हो गया। जब आप जो है एग्जाम हॉल से बाहर निकलते हैं, कुछ लोग साथी मिलते हैं, आप डिस्कशन करते हैं, दो चार नंबर कम होते हैं, घर पे आते हैं एनालिसिस करते हैं, दस पंद्रह नंबर कम होते हैं, तो इस प्रकार से जो है नंबर का डिक्रीज जो है स्टार्ट हो जाता है। तो इन सभी चीजों को हमने ध्यान में रखा। और यहाँ पे सबसे पहला पैरामीटर होता है कि नंबर ऑफ वैकेंसीज कितनी है। देखिए आपका 2018 में और उसके पहले जो भी केवीएस हुए हैं उनको भी हमने cutoff में जो है शामिल किया है। नेक्स्ट यहाँ पे level of subject, subject wise level क्या था और कितने नंबर जो है एक स्टूडेंट्स, जैसे कि पेडागोजी में बात करें तो हम अभी पूरा बात करेंगे कि पेडागोजी में कितने क्वेश्चन सही कर सकता है एक नॉर्मल स्टूडेंट्स। नेक्स्ट यहाँ पे है कि 4 साल बाद वैकेंसी यहाँ पे देखने को मिली है, सिलेबस चेंज हो गया है। देखिए सिलेबस भी चेंज हुआ है और समय भी बहुत कम मिला है। देखिए यहाँ पे दिसंबर में कंप्लीट हुआ जो है फॉर्म भर के, और फिर उसके बाद यहाँ पे एक महीने का सिर्फ और सिर्फ टाइम दिया गया और अकस्मात डेट आई और तुरंत जो है एग्जाम करवा लिया गया। तो ये पैरामीटर काफी इंपॉर्टेंट बन जाएगा, इसमें जो है ध्यान में रखा गया है। नेक्स्ट यहाँ पे है कि प्रीवियस ईयर की cutoff क्या देखने को मिली थी, इसको भी हमने ध्यान में रखा है। Safe score for interview, interview के लिए safe score क्या होगा, नॉर्मलाइजेशन होगा कि नहीं होगा, नंबर ऑफ स्टूडेंट्स कितने अपेयर हो रहे हैं। देखिए ये भी इंपॉर्टेंट हो जाता है कि कितने स्टूडेंट्स ने फॉर्म भरा और कितने जो है अपेयर हो रहे हैं। देखिए अपेयर की बात करें तो आप लोगों ने एग्जाम हॉल में देखा होगा तो मैक्सिमम स्टूडेंट्स यहाँ पे एग्जाम देने आए थे। देखिए कोई भी स्टूडेंट्स ऐसा नहीं है जो कि पंद्रह सौ रुपये एग्जाम फीस लगा करके एग्जाम देने नहीं आएगा। बहुत मान के चलिए मुझे लग रहा है दस परसेंट अनुपस्थिति रही होगी, बाकी यहाँ पे लोग प्रेजेंट थे। जो भी सीरियस स्टूडेंट थे उन्होंने ही फॉर्म को भरा था और वही तैयारी यहाँ पे कर रहे थे।
यहाँ पे सबसे पहले हम बात कर लेते हैं कि 2016 और 2018 में जब वैकेंसी ये देखने को मिली थी, उस टाइम यहाँ पे नंबर ऑफ वैकेंसीज कितनी थी और यहाँ पे रिटर्न और इंटरव्यू का रेशियो कितना था और यहाँ पे कट ऑफ क्या देखने को मिली थी, क्योंकि ये भी एक कहीं ना कहीं सहायक होती है। तो यहाँ पे पचासी और पंद्रह यानी कि रिटर्न, हम सिर्फ और सिर्फ यहाँ पे रिटर्न के नंबर आपको बताने वाले हैं कि इतने नंबर आपके हैं तो आप जो है इंटरव्यू के लिए आराम से प्रिपरेशन कर सकते हैं, सेफ जोन में आप हो जाएंगे। अगर हम बात करें 2016 की तो यहाँ पे चार हज़ार तीन सौ अड़तालीस वैकेंसी थी, 2018 में तीन हज़ार वैकेंसियां थी। अगर यहाँ पे हम रिटर्न की कट ऑफ के बारे में बात करें तो यूआर की यहाँ पे हंड्रेड देखने को मिली थी 2016 में और 2018 में यहाँ पे आप देखेंगे तो पंचानबे नंबर यहाँ पे कट ऑफ देखने को मिली थी। नेक्स्ट यहाँ पे इसी प्रकार से ओबीसी और एससी, एसटी और पीएच, ये सब आप लोग जो है देख सकते हैं, इसका स्क्रीनशॉट ले सकते हैं। आपको पता है कि चैनल पर जो कुछ भी दिया जाता है, आप अगर पहले से जुड़े हैं, अगर नए हैं तो आपको चैनल को सब्सक्राइब कर लेना चाहिए। सब कुछ सही और सटीक एनालिसिस और स्टडी मटेरियल चैनल पर मिलता रहता है। तो यहाँ पे आप लोग देख सकते हैं कि ये कट ऑफ जो है इंक्रीजिंग और यहाँ पे डिक्रीज हो गई है। पहले 2016 में जब पेपर का लेवल थोड़ा इजी था, जैसे ही पेपर का लेवल और सिलेबस बदला, यहाँ पे पांच नंबर का कट ऑफ जो है तुरंत कम हो गया था 2018 में, जबकि नंबर ऑफ वैकेंसी यहाँ कम थी, लेकिन यहाँ पे कट ऑफ जो है कम देखने को मिल गई। तो ये जो है पैरामीटर आपको ध्यान में रखना है। नेक्स्ट हम यहाँ पे बात करने वाले हैं, अगर हम बात करें 2023 में तो देखिए छब्बीस बारह दो हज़ार बाईस को फॉर्म भर के जो है कंप्लीट हुए। उसके बाद यहाँ पे नंबर ऑफ वैकेंसी की बात करें तो इस बार पीआरटी में 6414 काफी वैकेंसी देखने को मिली। अगर कैटेगरी वाइज वैकेंसी की बात करें तो यूआर की आप देख सकते हैं, ओबीसी की देख सकते हैं, एससी एसटी और पीएच कैटेगरी की यहाँ पे वैकेंसी देख सकते हैं। ये वैकेंसी सिर्फ और सिर्फ डिटेल बताने के लिए आपको मैं दिखा रहा हूं। तो सबसे पहले यहाँ पे अगर हम बात करें वैकेंसीज की तो वैकेंसीज पिछली वर्षों की तुलना में यहाँ पे काफ़ी ज़्यादा थी। चार वर्षों के बाद यहाँ पे वैकेंसी देखने को मिली। देखिए स्टूडेंट्स कहीं ना कहीं जो है तैयारी कर रहे थे, मैं ये नहीं कहूँगा कि तैयारी नहीं करते, सब लोग जो है तैयारी अच्छे से कर रहे थे। एक महीना उन्होंने हंड्रेड परसेंट अपना दिया, लेकिन कहीं ना कहीं यहाँ पे सिलेबस जो है बदल गया था। सिलेबस को ध्यान में रखते हुए जो टीचर थे उन्होंने भी जो है काफ़ी संग्रह किया मटेरियल का इधर उधर से, तब जाकर के वो पढ़ा पाए और वही देखने को मिला। यहाँ पे अगर हम बात करें पेडागोजी की तो पेडागोजी में जो है क्वेश्चनों का लेवल जो है ठीक ठाक देखने को मिला। बाकी अगर हम लेवल की बात करें तो मॉडरेट लेवल का ही ओवरऑल जो है देखने को मिला। अगर हम बात करें जैसे कि हिंदी की बात करें तो हिंदी में इस बार जो है नया पैटर्न जो है देखने को मिला कि रिमझिम से ही जो है आठ से नौ क्वेश्चन देखने को मिल रहे हैं। तो ये सब कहीं ना पैरामीटर जो है ध्यान में रखा गया है। नेक्स्ट यहाँ पे अगर हम बात करें कि लेवल ऑफ सब्जेक्ट जो है तो अभी हम दिखा देंगे। फिर चार साल के बाद वैकेंसी आई है, सिलेबस जो है चेंज हो चुका है, समय नहीं मिला, समय का जो है अभाव रहा। अगर हम बात करें नॉर्मलाइजेशन की तो नॉर्मलाइजेशन भी यहाँ पे लागू होगा और इससे जो है जैसे कि मान करें इक्कीस तारीख को जिसका पेपर हुआ है उसे नहीं पता था कि रिमझिम के क्वेश्चन आएंगे, लेकिन जब अट्ठाईस तारीख को जो बंदा पेपर देगा उसको पता है कि रिमझिम से क्वेश्चन आ रहा है, तो उसने क्या किया, रट लिया, तो कहीं ना कहीं आठ से नौ नंबर का उसका फायदा जो है देखने को मिल जाएगा। तो यहाँ पे नॉर्मलाइजेशन भी होना चाहिए। नेक्स्ट यहाँ पे बात करें कि नंबर ऑफ स्टूडेंट्स कितने अपेयर हुए हैं तो लगभग आप मान के चलिए कम से कम सात से आठ लाख स्टूडेंट्स यहाँ पे परीक्षा में बैठने वाले हैं।
अब यहाँ पे हम देख लेते हैं कि टोटल नंबर और गुड अटेम्प्ट कितना हो सकता है कि अगर आप सब्जेक्ट वाइज बात करें, देखिए हिंदी हिंदी में इस बार जो है आठ से नौ क्वेश्चन वही जो है फंसा रहे हैं और इधर उधर के क्वेश्चन देखने को मिले, थोड़ा जो है अटपटी हिंदी देखने को मिल गई। तो मैंने यहाँ पे गुड अटेम्प्ट यहाँ पे 21 नंबर 30 में से मान लिया है। आपकी क्या राय है कमेंट करके जरूर बताइएगा और गूगल फॉर्म आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, उसको भर के जो है आप सबमिट कर दीजिएगा, जिससे कि एक डेटा हमारे पास आ जाएगा और पूरा डेटा मैं यूट्यूब पे आपके समक्ष जो है प्रस्तुत कर दूंगा कि कितने लोगों ने यहाँ पे कितना अटेम्प्ट किया, कितने सही हैं। नेक्स्ट यहाँ पे हिंदी, अगर इंग्लिश की बात करें तो इंग्लिश में 30 क्वेश्चन थे, इसमें से वोकेबलरी का पोर्शन जो है काफ़ी ठीक ठाक देखने को मिला, तो यहाँ पे 18 क्वेश्चन मैंने जो है रखा है। नेक्स्ट अगर हम ईवीएस की बात करें तो ईवीएस में भी जो है कथन और कारण से इस टाइप के क्वेश्चन पूछे गए, घुमाऊ टाइप के, तो 14 नंबर यहाँ पे ईवीएस मैंने रखा है। और यहाँ पे मैथ की बात करें तो मैथ का लेवल इस बार जो है थोड़ा लो देखने को मिला है, तो यहाँ पे 15 नंबर हम मान सकते हैं, बाकी आप अपने अनुसार जो है इधर उधर एक दो नंबर कर सकते हैं। रीजनिंग की बात करें तो यहाँ पे 5 में से 3 जो है हमने डिसाइड किया है, क्योंकि एक कभी कभी फिगर काउंटिंग का क्वेश्चन दे दिया गया है, रीअरेंजमेंट का दे दिया गया है, तो ये जो है थोड़ा डिफिकल्ट रहा है, स्टूडेंट जो है गलत कर बैठे हैं। नेक्स्ट यहाँ पे हम अगर बात करें कंप्यूटर के बारे में तो कंप्यूटर के 3 क्वेश्चन यहाँ पे इजीली जो है देखने को मिले हैं कि सभी ने अटेम्प्ट कर लिया है। नेक्स्ट यहाँ पे हम बात करें कि जीएस और जीए, जीएस और जीए देखिए टफ थोड़ा लेवल जो है देखने को मिला, तो यहाँ पे 4 क्वेश्चन हमने रखा है कि अगर नॉर्मल भी जो है किसी ने अगर देखिए पढ़ा तो किसी ने ही नहीं था, जो भी KVS की तैयारी कर रहे थे उन्होंने पेडागोजी, हिंदी और इंग्लिश पे ही फोकस किया, तो जीएस और जीए में यहाँ पे हमने 4 क्वेश्चन रखा है। अगर हम पेडागोजी की बात करें तो यहाँ पे 60 में से मैंने 47 नंबर जो है यूनिट वाइज ध्यान में रखते हुए रखा है कि गुड अटेम्प्ट ये माना जाएगा। अगर हम यहाँ पे टोटल बात करें तो 125 क्वेश्चन यहाँ पे बन रहे हैं। जो भी यहाँ पे थोड़ा सीरियस स्टूडेंट्स रहा होगा, जिसने पढ़ाई की होगी, उसके यहाँ पे 125 प्लस नंबर यहाँ पे आराम से बन रहे होंगे। अब हम यहाँ पे आपको cutoff दिखा देते हैं और cutoff देखने के बाद आप जो है अपना कमेंट कमेंट बॉक्स में जरूर लिखिएगा। तो यहाँ पे फाइनली हम kvs prt 2023 की जो है cutoff को हम डिसाइड कर चुके हैं और ये expected cutoff है। देखिए अगर इससे कम नंबर भी हैं, अगर दो चार और ज़्यादा भी हैं तो आप जो है इंटरव्यू की तैयारी में लग जाइएगा, क्योंकि यहाँ पे बिल्कुल भी टाइम नहीं देने वाला है केवीएस, जल्दी ही आपका जो है पूरा प्रोसीजर जारी हो जाएगा। अगर हम बात करें कि जनरल के लिए, तो जनरल के लिए 125 से 28 के बीच में आपके नंबर हैं, तो आप इजीली जो है इंटरव्यू की तैयारी कर सकते हैं। अगर हम ईडब्ल्यूएस और ओबीसी की बात करें तो यहाँ पे देखिए ईडब्ल्यूएस का सर्टिफिकेट आप सबके पास है लगभग, और वैकेंसी को भी ध्यान में रखते हुए यहाँ पे ओबीसी के ही समकक्ष यहाँ पे cutoff देखने को मिल जाएगी 122 से 125 नंबर। नेक्स्ट यहाँ पे ये देखिए नंबर ऑफ क्वेश्चन है, यहाँ पे नंबर ऑफ क्वेश्चन इतने अगर आपके बन रहे हैं सही तो आप जो है आराम से इंटरव्यू की तैयारी कर सकते हैं। नेक्स्ट यहाँ पे एससी की बात करें तो 115 से 118, एसटी की बात करें तो 112 से 115, यहाँ पे पीएच कैटेगरी की बात करें तो 112 से 114 नंबर यहाँ पे cutoff देखने को मिल जाएगी। ये cutoff का स्क्रीनशॉट आप ले सकते हैं और जब भी आपका रिजल्ट आएगा, जब भी answer key आएगी और आप चीज़ों को एनालाइज कर पाएंगे। अभी हो सकता है कि आप जो है पेपर दे के आए हो तो हवा हवाई हो, और थोड़ा जब answer key आएगी उसके बाद यहाँ पे जब नंबर ऑफ क्वेश्चन देखने को मिलेंगे तो इसी के पास जो है सब समेटे हुए मिल जाएंगे। तो इस प्रकार से ये cutoff आपको कैसे लगी कमेंट करके जरूर बताइएगा। मेरी कोशिश रही है कि जितने भी पैरामीटर रहे हों उनको सबको ध्यान में रख के हमने जो है ये चीज़ें बनाई है, पूरा एनालिसिस जो है आपके समक्ष प्रस्तुत किया है। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के साथ, तब तक के लिए जय हिंद, जय Bharat, thank you so much.